तो दोस्तों मैं आ गया हूँ मास्टर द डेटी के एपिसोड छप्पन के साथ। तो चलो बिना किसी ज़्यादा देर के स्टार्ट करते हैं। और इस एपिसोड की शुरुआत में हम हमारे हीरो और उसके सारे टीम मेंबर्स को cultivation करते हुए देखते हैं एंड वो सभी हमारे हीरो के इनर वर्ल्ड में होते हैं या फिर कहूँ स्पिरिचुअल वर्ल्ड में। एंड वो सभी cultivation कर रहे होते हैं। हमारा हीरो सोच रहा होता है कि अब सभी का जो cultivation लेवल है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है और इन सब ने जो गोली खाई है वो जल्दी अपना इफेक्ट डालेगी और इनकी बॉडी में से जो ऑरा है वो भी जनरेट होने लगेगा। उसके बाद हमारा हीरो बोलता है अब तुम सभी अपनी बॉडी में ऑरा यानी कि पावर को महसूस कर सकते होगे और इसी से तुम्हारे cultivation का जो सफ़र होगा वो स्टार्ट होता है। उसके बाद हमारा हीरो बोलता है और जब तक तुम सभी एक मजबूत फाउंडेशन बनाए रखोगे और अपने टाइम के अनुसार प्रैक्टिस करते रहोगे तो तुम लोग उससे भी ज़्यादा ताकतवर हो जाओगे जितना अभी इस वक्त मैं हूँ। हाँ, लेकिन ये भी सच है कि इसमें कल्टीवेट करने में तुम लोगों को काफ़ी ज़्यादा वक्त लगेगा और यहाँ पर पहले दिन यहाँ कर तुम सभी ने बहुत अच्छा काम किया। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि वो लोग इनर वर्ल्ड में से फिर से अपनी असली वाली दुनिया में आ जाते हैं एंड हमारा हीरो अपने उस इनर वर्ल्ड को बंद कर देता है। एंड उसके बाद हम डुगू हुई को देखते हैं जिसकी बॉडी में सच में काफ़ी पावर आ गई थी एंड वो बोलता है सच में मुझे फील हो रहा है कि मेरी जो पावर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और मेरा जो लेवल है वो भी पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। एंड उसके बाद डुगू हुई मस्त स्टाइल में बोलता है अगर मैं इसी तरीके से हर वक्त प्रैक्टिस करता रहा तो मैं जितने भी एंशिएंट वॉरियर्स हैं उन सभी को हरा दूंगा और चाइना का सबसे ज़्यादा ताकतवर एंशिएंट वॉरियर बन जाऊंगा। लेकिन तभी हमारा हीरो उसके सिर पर मार देता है कि क्या मजाक कर रहे हो हाँ? उसके बाद हमारा हीरो बोलता है जो तुम्हारा स्ट्रक्चर है ना वो अभी छोटा है, तो आखिर दूसरों के साथ लड़ाई क्यों करना है किसी भी लड़ाई को जीतने के लिए। अगर हम इसी तरीके से कल्टीवेट करते रहे तो हमें इस तरीके की छोटी चीज़ें करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। एंड उसके बाद हमारा हीरो बोलता है लेकिन इस दुनिया में बहुत सारे पावरफुल वॉरियर्स हैं और जितना मुझे पता है डार्क पावर रिल्म के अलावा भी वहाँ इनेट रिल्म और यहाँ तक कि ओवरसीज फोर्सेस भी हैं और अभी तो हमने बस शुरुआत की है। इसी वजह से अभी इस टाइम पर हमें अपनी ताकत दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही हमें दूसरों को गुस्सा दिलाने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी हमने सिर्फ cultivation की शुरुआत ही की है। लेकिन हाँ, ये बात भी बिल्कुल सच है कि अगर दूसरे हम पर पहले हमला करने के लिए आए तो हमें उनके साथ बिल्कुल भी अच्छे तरीके से बिहेव करने की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी कि हम उनके साथ लड़ सकते हैं। एंड उसके बाद हमारा हीरो बोलता है कि काफ़ी वक्त हो गया है, इसी वजह से अब हमें अब चलना चाहिए और आराम करना चाहिए। सो टैंग लाओ और बाकी सब बोलते हैं ठीक है mister Yang, good bye. And उसके बाद वो सभी वहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन हमारा हीरो तभी बोलता है वैसे ब्रदर चैन, टैंगलोंग और सिलो तुम यहीं पर रुको। सो वो तीनों वहीं पर रुक जाते हैं एंड वो तीनों बोलते हैं आखिर आपने हमें यहाँ पर क्यों रोक लिया। सो हमारा हीरो बोलता है तुम्हें पता है कि मेरी बहन पहले किडनैप हो चुकी है, लेकिन भगवान की दया से अब कोई भी खतरा नहीं है और अब वो आने वाले फ्यूचर में जल्द ही एंशिएंट कैपिटल में जो स्कूल है ना वहाँ पर पढ़ने के लिए जाने वाली है। टैंगलोंग, सिलो और ब्रदर चैन, आप तीनों को मेरी बहन की सुरक्षा का ख्याल रखना होगा, क्योंकि आप लोग cultivation की भी प्रैक्टिस कर रहे हैं और आप में बहुत ज़्यादा टैलेंट भी है, तो मुझे पूरा यकीन है कि आप मेरी बहन की अच्छे से हिफाजत कर लेंगे। सो जो टैंगलोंग है उसकी बहन, वो हमारे हीरो के सामने झुकते हैं और बोलते हैं ठीक है, हम आपकी एक्सपेक्टेशंस पर खड़ा उतरने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन जो चैन बाइकुआन है वो थोड़ा बगल में खड़ा हुआ होता है। एंड उसके बाद हमारा हीरो बोलता है कि ब्रदर चैन, मैंने अपने होम टाउन में आपसे मदद मांगी थी कि आप मेरी फैमिली का वहाँ पर ख्याल रखें और आपने ये करने में बहुत ज़्यादा मेहनत की है और आप लोगों तो मेरी फैमिली का ख्याल रखते टाइम पर इतनी सारी चोट भी लग गई है। अब मैं आपको ये ताकत देता हूँ कि आप हमारे इस cultivation के ग्रुप को और भी ज़्यादा बढ़ाएँ और मैं आपको हमारे क्लाउड गेट का चीफ मैनेजर अपॉइंट करता हूँ। उसके बाद हमारा हीरो बोलता है और अगर ऐसा हो सके तो मैं चाहूँगा कि जो ब्रदर चैन की फैमिली है वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सके हमारे इस क्लाउड गेट में, और अगर ऐसा हुआ तो ब्रदर चैन की जो फैमिली है वो फिर से अपनी रेपुटेशन को वापस पा सकती है। लेकिन मुझे अभी भी नहीं पता कि आखिर ब्रदर चैन क्या चाहते हैं। सो उसके बाद जो चैन बाई क्वान है वो बोलता है मेरे मास्टर ने मुझे उनकी बहन का ख्याल रखने का कर्तव्य दिया था, लेकिन मैं उनके एक्सपेक्टेशंस पर खड़ा नहीं उतर पाया, इसी वजह से मैं आपका अपराधी हूँ। लेकिन आप मुझ पर फिर से भरोसा कर रहे हैं, अब चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे मेरी फैमिली फिर से अपनी रेपुटेशन को पा पाए या नहीं, लेकिन मैं अपना पूरा बेस्ट दूंगा और पूरा बेस्ट तरीके से ट्राई करूंगा कि आपकी एक्सपेक्टेशंस पर खड़ा उतरूं। उसके बाद हमारा हीरो अपने दोस्त से बोलता है आयरन एग, मैंने तुमसे कहा था कि तुम हमारी कंपनी का अच्छे से ख्याल रखो, उसकी देखरेख करो और शांगयान विलेज में जितना भी हमारा काम होने वाला है तुम उसके लिए ब्रदर चैन को कांटेक्ट कर सकते हो, वहाँ पर सारी चीज़ें मिल जाएंगी। सो, हमारे हीरो का दोस्त बोलता है कि ठीक है। उसके बाद हमारा हीरो do ruthless से बोलता है कि <laughs> रूथलेस, तुम सब में से अभी सबसे ज़्यादा ताकतवर है, इसी वजह से रूथलेस तुम मेरी पर्सनल बॉडीगार्ड रहोगी अब से और मेरी हर एक सेफ्टी का ख्याल रखोगी, क्योंकि मेरे आसपास काफ़ी मैन पावर की कमी है, तुम्हें पता है ना। एंड दोस्तों जब वो दोनों मतलब इस तरीके से बात कर रहे थे तो वो दोनों शायद से थोड़े शर्मा रहे थे, नर्वस थे। आफ्टर ऑल उन्होंने इतनी खूबसूरत शाम जो गुजारी थी एक दूसरे के साथ। उसके बाद हमारा हीरो उन सभी से बोलता है और अब मेरे पास कुछ भी नहीं है जो मैं तुम लोगों को बताऊंगा, सो तुम सभी जा सकते हो और आराम कर सकते हो, लेकिन तुम अपने cultivation को हद से ज़्यादा मत करना, उसमें जो जो एक्सरसाइजेस हैं उनको सही से फॉलो करना, सही टाइम पर cultivation करना, और इससे तुम्हारी जो cultivation की प्रोग्रेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। एंड उसके बाद यहाँ पर सीन बदलता है और हमें रात का सीन दिखाया जाता है। हम होते हैं हमारे हीरो के बंगले पर एंड वहाँ पर हम बंगले के अंदर हमारे हीरो को देखते हैं एंड उसके साथ वो स्पिरिट गर्ल होती है। एंड वहीं जो आ, उस बंगले के अंदर एक कमरा होता है जहाँ पर वो फॉर्मेशन होता है, वहाँ पर हमारा हीरो होता है फॉर्मेशन के बीच में। एंड हमारा हीरो बोलता है मेरे मास्टर ने भी मुझसे ये कहा है कि इस फॉर्मेशन के नीचे जो चीज़ है वो थोड़ी बहुत ईविल है, इसी वजह से मुझे अभी इस वक्त इस फॉर्मेशन को नहीं तोड़ना चाहिए।
एंड उसके बाद हमारा हीरो इस स्पिरिट गर्ल से बोलता है, ये बहुत ही ज़्यादा बुरी बात है क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पर सबसे ज़्यादा ऑरा है इस टाइम पर, और ये जो विला है ना वो भी स्पिरिचुअल वेन्स पर है, सो इसके आसपास भी काफ़ी अच्छा ऑरा है। सो हमारे हीरो की बात सुनकर जो वो स्पिरिट गर्ल है वो बोलती है, सर हमारे पास ही जो ज़मीन है ना वहाँ पर स्पिरिचुअल एनर्जी की एक गैदरिंग होने वाली है और मुझे ये फील हो रहा है। उसके बाद हम देखते हैं कि स्पिरिचुअल वर्ल्ड में से हमारे हीरो को एक किताब दिखती है। उस किताब को देखकर हमारा हीरो बोलता है, हमें पहले फॉर्मेशंस के इंसाइक्लोपीडिया पर एक बार नज़र मार लेनी चाहिए, जिस इस इंसाइक्लोपीडिया मुझे मेरे मास्टर ने दी थी। मुझे माफ़ कर दो क्योंकि मैं कुछ शब्द सही से नहीं बोल पाता हूँ, सो I am sorry. उसके बाद हमारा हीरो कुछ स्टोन को ज़मीन पर रखकर सोचता है, यहाँ पर एक स्पिरिट गैदरिंग पार्टी होने वाली है। हाँ, भले से ही जो लो लेवल की इस तरह की स्पिरिट पार्टी है वो इस हमारी इंसानी दुनिया में बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं और इसकी मदद से हमारी जो कल्टीवेशन की स्पीड है वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है और हम एक बहुत ही ज़्यादा अच्छे कल्टीवेटर बन सकते हैं। उसके बाद हमारा हीरो एक और स्टोन को रखता है एंड वो सोचता है, अगर मैं सारी की सारी अच्छे से अरेंजमेंट कर दूं और फाइव एलिमेंट्स रख दूं इन एंड यांग के, और मुझे दो ग्रेड वाला स्पिरिट स्टोन भी यूज़ करने की ज़रूरत है यहाँ पर, और तीन फ्लेम स्टोन्स, ताकि मैं इस पार्टी को अच्छे से समझ सकूं, क्योंकि भगवान की मुझ पर असीम कृपा है तो मेरे पास ये सारी की सारी चीज़ें अभी से मौजूद हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे हीरो ने एक अच्छा फॉर्मेशन बना लिया है एंड हमारा हीरो बोलता है, अब बस मुझे खून का ही इस्तेमाल करना है इस फॉर्मेशन को कंप्लीट करने के लिए। उसके बाद हम देखते हैं कि हमारा हीरो अपने मुंह के पास अपनी उंगली ले जाता है एंड वो उसे काट लेता है। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे हीरो की उंगली से खून निकलने लगता है एंड वो बोलता है, dryness in heaven, Kun is earth, yin and yang transformation the five element. और यही जो फाइव एलिमेंट्स हैं वो सारी की सारी चीज़ों को प्रोड्यूस करते हैं, हवा, पानी, बिजली और the air of the sky, the veins of the earth. And उसके बाद हमारे हीरो की उंगली में से जो खून की बूंद गिरी थी ना वो उस स्टोन पर गिर जाती है। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि उस बंगले में एक अजीब टाइप का कुछ हो जाता है, भाई आंधी तूफान चलने लगते हैं। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे हीरो के घर के चारों तरफ एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा फॉर्मेशन बन गया है। एंड वहाँ घर के अंदर हम हमारे हीरो को देखते हैं जो बोलता है, भले से ही ये जो फॉर्मेशन है वो बहुत ज़्यादा आसान हो बनाने में, लेकिन इसमें बहुत सारी स्पिरिचुअल एनर्जी की ज़रूरत होती है और अब मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ। एंड उसके बाद हमारा हीरो इस फॉर्मेशन को देखकर बोलता है, लेकिन इस दस मील के अंदर जितने भी ऑराज हैं ना वो यहाँ पर इकट्ठा हो चुके हैं, यहाँ तक कि मैं जब सांस ले रहा हूँ तब भी मुझे ऑरा फील हो रहा है थोड़ा थोड़ा। और यही होता है स्पिरिट गैदरिंग फॉर्मेशन। एंड ये देखकर जो वो स्पिरिट गर्ल है वो बोलती है कि ये तो बहुत ज़्यादा अमेजिंग है कि यूर को अपनी बॉडी में बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी महसूस हो रही है और ये भी फील हो रहा है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी इकट्ठा हो रही है। एंड हम देखते हैं कि उसके बाद जो वो स्पिरिट गर्ल है वो बोलती है कि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा महसूस हो रहा है। और ये देखकर हमारा हीरो बोलता है कि बहुत अच्छा है ये सब, अगर इसके ऐसा ही चलता रहा तो इस तरीके से।
ईर और मेरा, हम दोनों का cultivation बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करेगा और हमारी cultivation की जो स्पीड है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन तभी दोस्तों वहाँ पर क्यू व्यून आ जाती है जो बोलती है कि एक्सक्यूज़ मी सर, क्या आप इस टाइम पर फ्री हो? सो हमारा हीरो उसे देखकर बोलता है कि अभी बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है क्यू यून, आखिर तुम्हें मुझसे क्या काम है हाँ इतनी रात को? सो जो क्यू यून है ना वो बोलती है मैं इस बारे में बहुत ज़्यादा टाइम से सोच रही थी सर कि आपने मेरी जान भी बचाई है, मुझे रहने के लिए घर दिया है और आप मेरी प्रैक्टिस भी करवा रहे हैं cultivation में, और मेरे पास आपको इसके बदले में देने के लिए ना ही पैसा है और ना ही कोई ताकत, इसी वजह से मैं इन सब की कीमत आपको किसी दूसरे तरीके से चुकाना चाहती हूँ। सो हमारा हीरो सोचता है कि क्या किसी दूसरे तरीके से, एंड वो ना जाने कौन सा तरीका ही सोचने लगता है। भाई लोग तुम खुद ही देख सकते हो क्यू यून को वो उसे कितने ज़्यादा प्यार से खिला रही है यार। हमारा हीरो सोच रहा होता है कि आखिर मेरे साथ क्या हो रहा है, मुझे कुछ टाइम से बहुत ज़्यादा ऑफर आ रहे हैं इसी टाइप के, क्या ही बात है। सो दोस्तों अगर तुम लोग जानना चाहते हो कि अगले एपिसोड में हमारे हीरो को ना क्यू यून किस तरीके से पे बैक करने वाली है, आखिर कौन सा तरीका होने वाला है वो प्यारा सा क्यूट सा नन्हा सा मुन्ना सा, सो जानने को मिलेगा अगले एपिसोड में, क्योंकि हमारा ये एपिसोड यहाँ पर समाप्त हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा दिल टूटने वाले दर्द के साथ कह रहे हैं हम ये। सो अगर तुम लोगों को ये एपिसोड पसंद आओ लाइक करो, चैनल पर नए आए हो सब्सक्राइब करो। इस वीडियो में जो भी तुम्हें पसंद आया हो, सीरीज पसंद आ रही है, कैसी लग रही है, क्या चाहते हो तुम लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, और इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स परिजनों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूल जाना। Thanks for watching, sayonara.